तो यहाँ पर आज हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, वो है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड्स। अलग-अलग बुक में अलग-अलग नाम से ये चैप्टर गिवन है, कहीं पर ये गिवन है elasticity वगैरह के फॉर्म में, कंटेंट वही है, पढ़ना में वही, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड। बात करते हैं आखिर मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ क्या है, प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। प्रॉपर्टीज़ जिसे हिंदी में कहते हैं गुण, उर्दू में क्या कहेंगे सिफत, क्या कहेंगे सिफत, है ना। तो जैसे इंसान की पहचान होती है ना कि ये अच्छा है ये बुरा है, है ना, क्वालिटीज़ होती हैं। उसी तरीके से मटेरियल की भी अपनी पहचान होती है कि उसके अंदर ये ये प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं और उसी के बेस पर उनका सिलेक्शन होता है। कहाँ सिलेक्शन होता है? जब कोई प्रोडक्ट बनाना होता है। जैसे एग्जांपल लीजिए, आपको इस रूम से उस रूम में इलेक्ट्रिसिटी को लेकर के जाना है, तो आप इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफ़र करने के लिए वायर यूज़ करेंगे। वायर जाहिर सी बात है वुड का तो यूज़ करेंगे नहीं, क्यों? क्योंकि उसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत कम होती है। आप ऐसे मटेरियल का सिलेक्शन करेंगे जिसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ज़्यादा होगी। ये पहली प्रॉपर्टी होनी चाहिए उसके अंदर। दूसरी प्रॉपर्टी कि वो मैं उसे वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकूं, यानी फोर्स लगाने पर वो वायर के फॉर्म में ड्रॉन हो सके, ये भी प्रॉपर्टी होनी चाहिए। तो ये बात होती है प्रॉपर्टीज़ की कि इनके बेसिस पर उनका सिलेक्शन होता है। अगर गलत सिलेक्शन होता है तो वहाँ पर उसके रिजल्ट भी गलत आते हैं। जैसे एक सिलेक्शन ये था, टाइटैनिक शिप डूब गया था। टाइटैनिक शिप डूबा कैसे था? जब वो टकराया था एक जगह वहाँ पर, और टकराने के बाद क्या होता, वो ब्रेक हो गया था और पानी उसमें भरने लगा था, वाटर फिल करने लगा था, और एट the last उन्होंने पंप से पानी निकाला भी, लेकिन इन करने का स्पीड ज़्यादा था, आउट करने का स्पीड कम था, वो एट the last डूब गया। यही बात होती है, आप जैसे अब कार से जा रहे हैं, कार से जब थोड़ी टक्कर होती है तो कार का बोनट पिचक जाता है, टूटता नहीं है। मान लीजिए अगर वो एक प्रॉपर्टी होती है brittleness, brittleness जैसे शीशा ब्रिटल है, ग्लास, अगर मान लीजिए ग्लास का बना दे तो क्या होगा, टूट जाएगा। तो उन्होंने टाइटैनिक में वो मटेरियल यूज़ किया था जो कि टूट जाने वाला था, डिफॉर्म होने वाला नहीं था। तो एक, एक गलत selection of material, wrong selection of material आपके ऊपर कितना भारी पड़ सकता है, ठीक है। तो इसलिए मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़ को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये बात होगी इसकी इंपॉर्टेंस की। अब आइए सबसे पहले प्रॉपर्टी समझते हैं, वो है elasticity.
elasticity ये एक प्रॉपर्टी होती है मटेरियल की। क्या होता है इसको समझना है, आप डेफिनेशन बुक से लिख लेंगे, डेफिनेशन में नहीं, यहाँ पर नहीं लिखाऊंगा मैं आपको, वो आपके पास बुक है उससे लिख लीजिएगा। देखिए मान लीजिए ये एक मटेरियल है, इसके लेंथ है टेन मिलीमीटर, मैंने इस पर एक फोर्स लगाया, फोर्स लगाया और इसको डिफॉर्म किया, इसके लेंथ को इंक्रीज़ किया, एक सर्टेन लेंथ पर ले जाने पर मैंने इसको छोड़ दिया, एक्सटर्नल फोर्स को मैंने रिमूव कर दिया। अगर एक्सटर्नल फोर्स रिमूव करने के बाद ये अपनी पुरानी वाली पोजीशन को यानी टेन मिलीमीटर को फिर से रीगेन कर ले, तो ये मटेरियल के अंदर प्रॉपर्टी है elasticity की। और अगर एग्जैक्ट वही शेप वो दोबारा से रीगेन कर लेता है तो वो मटेरियल कहलाता है perfectly elastic body, perfectly elastic body. भाई ज़रूरी थोड़ी है कि वो पूरा का पूरा सेम शेप ही रीगेन कर ले। हो सकता है स्टार्ट में टेन मिलीमीटर था, मैंने खींच के उसे फोर्टीन मिलीमीटर कर दिया, मैंने एक्सटर्नल फोर्स को रिमूव किया, वो टेन मिलीमीटर न जा करके अब इलेवन मिलीमीटर पर रुक गया। elasticity तो उसके अंदर है लेकिन परफेक्टली नहीं है। अगर वो ओरिजिनल को पूरा रीगेन कर लेता तो क्या कहलाएगा, परफेक्टली इलास्टिक बॉडी। इसके बाद दूसरा प्रॉपर्टी आता है, वो होता है plasticity. plasticity, अच्छा इसका एग्जाम्पल क्या होगा elasticity का, इलास्टिक मटेरियल का? रबर, स्टील, ऐसे कई सारे मटेरियल होते हैं।
स्टील
स्टील भी इलास्टिक मटेरियल होता है लेकिन एक लिमिट तक, उसकी एक लिमिट होती है, अभी मैं आपको डिफाइन भी करूंगा उसको। plasticity, अगर हम किसी मटेरियल को एक्सटर्नल फोर्स लगा करके डिफॉर्म करें और डिफॉर्म करने के बाद जब हम लोग एक्सटर्नल फोर्स को हटाएं, वो अपनी पुरानी वाली पोजीशन को रीगेन ना करे, इसी, इस प्रॉपर्टी को कहते हैं plasticity. जैसे कि क्या होता है, गीली मिट्टी, गुथा हुआ आटा, क्या करेंगे आप, उसे डिफॉर्म करके छोड़ दीजिए, वही रहेगा, फिर वो अपने ओरिजिनल पोजीशन को रीगेन नहीं करते हैं, ये कहलाता है plasticity. क्लियर? अब इसके साथ साथ कुछ और प्रॉपर्टीज भी हैं, उसको भी चलो सीख लेते हैं एक साथ ही। तीसरी प्रॉपर्टी आती है ductilty. ductilty डेफिनेशन आप बुक से लिखिएगा, बहुत दो दो लाइन की डेफिनेशन है, बस समझना यहाँ ज़रूरी है। ductilty, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था वायर का, क्या सारे मटेरियल का वायर बन जाता है? नहीं, कॉपर का बनता है, एल्यूमिनियम का बनता है। कुछ ऐसे मटेरियल होते हैं जिनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है और साथ ही साथ उन्हें वायर में कन्वर्ट किया जा सकता है।
ऐसे मटेरियल जिनको हम वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं, they called as ductile material. ये प्रॉपर्टी उसके कहलाती है ductilty. ऐसे मटेरियल जब हम उनको एक्सटर्नल फोर्स लगा करके वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं इजीली, वो कहलाता है डक्टाइल मटेरियल और ये प्रॉपर्टी कहलाती है ductilty. क्लियर समझ में आ गया होगा। दूसरा एक और प्रॉपर्टी है, वो है maleability. Maleability देखिए, ductilty मतलब ड्रॉन इनटू वायर, और ये क्या भाई, ड्रॉन इनटू थिन शीट। ऐसा मटेरियल जिसको एक्सटर्नल फोर्स लगा करके हम थिन शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल में एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के फॉयल आते हैं ना, है ना, सिल्वर, सिल्वर के फॉयल होते हैं, गोल्ड आता है। अब देखिए कभी-कभी आता है कि सिल्वर के फॉयल मिठाइयों पर लग के आते हैं, बहुत पतले पतले होते हैं, जो चमकता हुआ रहता है ना वो सिल्वर का फॉयल होता है, चांदी का वरक उसे बोलते हैं, चांदी का वरक एक जनरल लैंग्वेज में, हाँ, बर्फ़ी के ऊपर लगा होता है।
बर्फी।
उसको कैसे कहते हैं, आप पुराने लखनऊ में जाइए, कहीं जाइए, कट कट की आवाज़ आती रहती है, तो उसे क्या करते हैं, लेदर के अंदर लगा करके हथौड़े से पीटते रहते हैं, पीट पीट के कितना पतला कर देते हैं, तो हाईली मैलिएबल मटेरियल होता है।
सर ऐसा तो खाने के लिए वो ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब खाना नहीं चाहिए उसको, एडिबल।
नहीं खा सकते हैं, एडिबल होता है और बेनिफिशियल होता है। सोना चांदी च्यवनप्राश नहीं आता है।
नहीं, सोने का थोड़ी ना सर लगा के दे।
हाँ हाँ
सर नहीं, चांदी का वर्क वो रियल में चांदी होता है।
हाँ, चांदी होती है, रियल में चांदी होती है, हाँ, सोने का वर्क भी होता है।
सोने का वर्क भी होता है।
तो ये मैं कह रहा हूँ। तो क्या होता है भाई, ये, जो है ये ऐसा मटेरियल, ऐसी प्रॉपर्टी जिसके थ्रू, अ, मटेरियल को हम एक थिन शीट में कन्वर्ट कर सके, वो कहलाता है मेलिएबल मटेरियल। जैसे आप कार की बोनट पे देखते हैं तो पतली चादर ही तो होती है, ट्रेन की बोगी शीट से तो बनती है पूरी। तो ऐसा मटेरियल यूज़ किया गया है जो कि थिन शीट में कन्वर्ट है और वो टूटेगा नहीं फ़ौरन। अब आते हैं लास्ट प्रॉपर्टी सुन लीजिए, वो है brittleness. Brittleness इसको कहते हैं ज़ीरो डक्टाइल। अगर मटेरियल के अंदर ductilty कम है, ज़ीरो है, तो इसका मतलब वो ब्रिटल है। ब्रिटल का मतलब वो डिफॉर्म नहीं होगा बल्कि ब्रेक कर जाएगा। जैसे आप ग्लास ले लीजिए, आप फोर्स लगाइए, क्या उसे मोड़ लेंगे आप? नहीं, वो टूट जाएगा, समझ रहे? तो कार की बोनट ब्रिटल मटेरियल नहीं बनाया जाता, बल्कि हम किसका बनाते हैं, हम बनाते हैं डक्टाइल और मेलिएबल मटेरियल का। डक्टाइल ये ब्रिटल मटेरियल यूज़ नहीं करते। जैसे चौक, बोर्ड पे लिखने वाले चौक, आप उसे डिफॉर्म नहीं कर सकते बल्कि वो ब्रेक कर जाएगा। तो ये कहलाता है प्रॉपर्टी brittleness. तो हमने यहाँ पर पांच प्रॉपर्टी सीखी, elasticity, plasticity, ductility, malleability and brittleness.
तो बोर्ड के एग्जाम के लिए इतना सफिशिएंट है इलेवेंथ में, ठीक है, यही आपके सिलेबस में। अब दो टर्म ज़रा और सीख लें, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। दो टर्म ज़रा और सीख लेते हैं। एक टर्म है यहाँ पर stress. देखो फॉर्मूले के लिहाज से क्या पढ़ते हैं हम लोग, stress का फॉर्मूला जो होता है इसको अगर सिग्मा से रिप्रेजेंट करें, ध्यान दीजिएगा, ये होता है फोर्स अपॉन एरिया। अक्सर हम लोग बुक से पढ़ लेते हैं और कहते हैं भाई इसका यूनिट होगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये होता है, सॉरी मिलीमीटर में मैंने लिख दिया, newton per metre square, SI unit, force upon area stress, है ना। मैं यहीं पर कहता हूं प्रेशर क्या होता है, व्हाट इज प्रेशर। प्रेशर को पी से रिप्रेजेंट करें तो ये भी तो होता है फोर्स अपॉन एरिया, और इसका भी यूनिट होता है newton per metre square. Then what is the difference between stress and pressure? Stress and pressure क्या डिफरेंस हुआ? Formula same, force upon area, unit same.
Pressure दूसरी चीज़ की वजह से आता है, stress खुद ब खुद होता है।
हम्म, खुद ब खुद होता है। समझिए, अब थोड़ा समझिएगा, ये कॉन्सेप्ट का मैं यूज़ करूँगा अभी। देखिए, जब हम किसी मटेरियल पर फोर्स लगाते हैं एक्सटर्नल, तो हमारा एम होता है इसको डिफॉर्म करना। मैं खींच रहा हूँ उसको, क्या कर रहा हूँ मैं, डिफॉर्म करना चाहता हूँ, फोर्स लगा रहा हूँ कि ये क्या चाहता है, ये मटेरियल क्या चाहता है, डिफॉर्म ना हो तो क्या कहेगा, चिल्लाएगा नहीं, वो फोर्स लगाएगा।
डिफॉर्म ना हो। प्रेशर
और फोर्स कैसे लगाएगा, आपके अपोजिट। आप टेंसाइल फोर्स लगाएंगे, खींचेंगे तो क्या करेगा, कंप्रेसिव लगाएगा, अपनी तरफ खींचेगा। आप इसको फैलाना चाहेंगे, ये सिकुड़ना चाहेगा, श्रिंक करना चाहेगा। तो ये जो फोर्स लगा रहा है इंटरनल, इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स, या कहिए इंटरनल रीस्टोरिंग फोर्स, क्या कहेंगे, इंटरनल रीस्टोरिंग फोर्स। ये इंटरनल रीस्टोरिंग फोर्स, ये फोर्स होता है पर यूनिट एरिया, ये कहलाता है stress. External force upon area stress नहीं होता, बल्कि जो मटेरियल का इंटरनल रीस्टोरिंग फोर्स है, या इसको कभी-कभी दूसरे लैंग्वेज में कहते हैं कि एक्सटर्नल फोर्स का अपोज करने के लिए एक इंटरनली रेजिस्टेंस फोर्स लगता है, वो पर यूनिट एरिया वो कहलाता है stress. अब एक दूसरा सवाल उठता है, क्या stress तभी डेवलप्ड होगा जब हम फोर्स लगाएंगे?
अगर ये ऐसे है और मैं इस पर फोर्स नहीं लगा रहा हूँ तो कोई stress यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ये तो चुपचाप बैठा हुआ ना, मैंने इसको डिफॉर्म करना ही नहीं चाहा। तो एक्सटर्नल फोर्स अगर अप्लाई ना किया जाए तो मटेरियल के अंदर कोई stress डेवलप नहीं होता है।
नहीं होगा।
दूसरा बात मैं कहता हूँ, दूसरी बात कहता हूँ कि हो सकता है, यहीं पर फिर मैं कहता हूँ, अभी मैंने कहा क्या कहा, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं करेंगे तो stress डेवलप नहीं होगा। मैं कहता हूँ मैं बिना फोर्स अप्लाई किए भी stress डेवलप कर सकता हूँ। कैसे? हीट के थ्रू। एक बात बताइए, किसी मटेरियल को जब टेम्परेचर इंक्रीज किया जाता है, हीट प्रोवाइड किया जाता है, तो हीट क्या है? फॉर्म ऑफ एनर्जी है ना। तो मटेरियल किससे बना होता है? मॉलिक्यूल से। पढ़े होंगे सब लोग भाई, मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स अपनी जगह फिक्स हैं, रखे हुए बैठे हुए हैं, आपने उन्हें एनर्जी दे दिया, क्या करेंगे वो? उन्हें अपनी जगह छोड़नी पड़ेगी, इधर उधर जाने लगेंगे।
भागेंगे
अब जब मॉलिक्यूल्स इधर उधर जाएंगे इसका मतलब डिफॉर्मेशन होगा। भाई आप जाड़ों में गर्मी में देखिए, आपके खिड़की के दरवाजे क्या होते हैं, कभी छोटे कभी बड़े हो जाते हैं, कभी सिटकिनी आसानी से लगती है, कभी गर्मी में क्या पता सिटकिनी लगी नहीं पा रही है। तो ये क्या है? ये टेम्परेचर का डिफॉर्मेशन तो है। आप रेल की पटरी ट्रैक पे देखिए तो गैप होता है, एक रेल एक ट्रेन, ये गैप बना हुआ है, और उसमें जब ट्रेन चलती है तो खट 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 आवाज़ आती है।
हाँ गैप होता है। हीट होता है तो एक्सपेंड हो जाएगा वो।
हाँ, जब गर्मी होती है, जब गर्मी का दिन आता है तो आवाज़ें कम होती हैं, जब जाड़े होते हैं आवाज़ बढ़ जाती है। क्यों? जब गर्मी होता है ना तो ये, ये मान लीजिए एक वो पटरी है तो ये फैल जाती है, एक्सपेंशन होगा, एक्सपेंड होगा तो ये जो गैप था वो कम हो गया, ठीक है। और जब जाड़े आएगा तो ये श्रिंक करेंगी तो ये गैप बढ़ जाता है। अब वही बात यहाँ पर आ गई, अगर हमने ये गैप न दिया होता और समर में ये एक्सपेंड करेंगी तो एक्सपेंड में क्या होगा, गैप तो है नहीं, तो ये बेंड हो जाएंगी कहीं ना कहीं, क्योंकि एक्सपेंशन के लिए हमने उसको जगह ही नहीं दिया, इसीलिए वहाँ पर गैप दिया जाता है। अब मैं अपनी ओरिजिनल बात पे आता हूँ। जब अब क्या हम टेम्परेचर अप्लाई करके उसमें डिफॉर्म कर सकते हैं? कर सकते हैं। और डिफॉर्मेशन के खिलाफ खड़ा होना यानी उसका इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स बनना, यही तो कहलाता है stress. तो सिर्फ टेम्परेचर हीट के थ्रू भी stress डेवलप किया जा सकता है, पॉसिबल है। ये ऐसा stress है जैसे किसी को पिटाई करके भी stress डेवलप किया जा सकता है और किसी को बिना पिटाई के सिर्फ टेंशन दे दी जाए उसे कि तुम फेल होने वाले हो, तुम फेल होने वाले हो, तुम फेल होने वाले हो, पिटा तो नहीं गया ना उसे, उसे stress आ गया। क्लियर समझ में आ गया होगा। ये बात होगी stress की। अच्छा, प्रेशर क्या होता है भाई? Externally apply force per unit area, वो प्रेशर हो गया। क्लियर। अब एक चीज और होता है, वो होता है strain. Strain क्या होता है? Strain वो समझिए, इसको इससे लिखते हैं एप्सिलॉन से। Strain होता है चेंज इन डायमेंशन शेप, ऐसे शेप लिख लीजिए, अपॉन ओरिजिनल शेप।
जैसे मैं लेंथ के केस में ले लेता हूं, मान लीजिए इसका लेंथ पहले ओरिजिनल एल था और बाद में डिफॉर्म करके बढ़ा दिया गया, जैसे तो चेंज इन शेप क्या होगा, delta L upon original length L. इसका यूनिट क्या होगा? हाँ हाँ, यूनिटलेस, मीटर अपॉन मीटर कट गया, तो ये कहलाता है strain.
भी नहीं।
क्या कहलाता है? strain. और इस केस में कहलाएगा लॉन्गिट्यूडनल strain. क्या कहलाएगा इसको? इसको कहेंगे लॉन्गिट्यूडनल strain. इस केस में कहेंगे इसको लॉन्गिट्यूडनल strain. रिदा समझ में आ रहा है? ठीक है, क्लियर। अब एक होता है वॉल्यूमेट्रिक strain, वो भी समझ लीजिए यहीं पर, वॉल्यूमेट्रिक strain. भाई मैं कहता हूं कि हमने इसको डिफॉर्म किया, फोर्स लगाया, इसके लेंथ को बढ़ा कर दिया, इसका एरिया क्या होगा? चेंज होगा ना।
यस।
हम फोर्स लगा के क्या वॉल्यूम ही तो बदल सकते हैं, तो अगर वॉल्यूम बदल देते हैं उस केस में क्या होगा, वॉल्यूमेट्रिक strain होगा, और वो होगा डेल्टा वी अपॉन वी. ये फॉर्मूला बन जाएगा वॉल्यूमेट्रिक strain का। क्लियर, समझ में आया भाई?
तो, तो हम कुछ भी करें वॉल्यूम ये तो लगना ही है वॉल्यूम वाला strain.
हाँ, लेकिन ये होता है ना कैलकुलेशन करने में, कोई पूछ रहा भाई लॉन्गिट्यूडनल strain फाइंड कीजिए, तो आप delta L upon L find करेंगे। आप कहेंगे भाई वॉल्यूमेट्रिक strain.
एक बार वॉल्यूमेट्रिक strain समझा दीजिए क्या होता है।
वॉल्यूमेट्रिक strain का मतलब कोई भी सर ऑब्जेक्ट है और आप उस पर फोर्स लगा करके उसका लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट तीनों चेंज कर दे रहे हैं, तो क्या उसका वॉल्यूम बदलेगा? बदलेगा। तो जब वॉल्यूम बदल गया, इसका मतलब change in volume upon original volume कहलाएगा उसका वॉल्यूमेट्रिक strain. क्लियर, समझ में आ गया? एक तीसरा है शियर strain. शियर strain वो समझिए जरा, उसको यहां समझा देते हैं आपको। शियर strain क्या होता है। मान लीजिए ये एक सरफेस है और उस पर एक ब्लॉक ये रखा हुआ है। ये सब, ये जो सरफेस है ना, ये बॉटम इसका फिक्स है, ये मूव नहीं कर सकता। आपने यहाँ से फोर्स लगाया और इसको कुछ डिफॉर्म कर दिया आपने। डिफॉर्म कैसे किया? सॉरी, आपने उसको ऐसे कर दिया। कर सकते हैं ऐसे ना। ओरिजिनल क्या था? ये ओरिजिनल था, आपने उसको डिफॉर्म करके ये बना दिया, तो ये भी तो डिफॉर्मेशन हुआ, ये भी डिफॉर्मेशन हुआ। इसको कहते हैं शियर strain.
और ये होता है, अ, टेन थीटा, टेन थीटा ये होता है relative displacement between two parallel plane upon distance between parallel plane. कैसे होगा समझिएगा। थीटा का मतलब हुआ ये थीटा, थीटा का मतलब ये हुआ थीटा, ठीक है। तो ये होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बस उससे फाइंड करते हैं। अभी न्यूमेरिकल आएगा तो मैं वहाँ आपको और ज़्यादा क्लियर समझाऊंगा, है ना। बस यहाँ फिलहाल इसको फॉर्मूला लिख लीजिए। strain के तीन फॉर्मूले, volumetric strain, longitudinal strain, volumetric strain and shear strain, ठीक है। नोट करिए इसको। नेक्स्ट हमें पढ़ना है इसमें hook's law के बारे में। क्या होता है बस समझ लीजिए, बहुत सिंपल सा है। उन्होंने कहा कि हम जब किसी मटेरियल को डिफॉर्म करते हैं तो उस पर फोर्स लगाते हैं। किसी मटेरियल को डिफॉर्म करते हैं तो क्या करते हैं, उस पर फोर्स लगाते हैं। तो इन्होंने कहा कि जो फोर्स होता है, अप्लाइड फोर्स, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है डिफॉर्मेशन यानी चेंज इन लेंथ के। वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है चेंज इन लेंथ के। सिंपल सी बात एकदम। लेकिन ये कब तक है? Within elastic limit, within elastic limit. अब ये टर्म क्या है? मैंने elasticity पढ़ाया, परफेक्टली इलास्टिक बॉडी पढ़ाया, लेकिन elastic limit नहीं बताया। तो अभी मैं एक कर्व पढ़ाने वाला हूं, उससे और ज़्यादा समझाऊंगा। फिलहाल इजी के लिए समझ लीजिए।
जहाँ तक स्ट्रेच हो सके मैक्सिमम।
हम्म, ऐसे समझिए कि मान लीजिए एक ये एक, अ, कोई मटेरियल है, मैं इसको डिफॉर्म कर रहा हूँ। मैंने इसका पहले इसका मिल-, अ, जो लेंथ है वो 10 मिलीमीटर है, मैंने फोर्स लगा के इसको 12 कर दिया, छोड़ दिया, वापस चला जाएगा, ओरिजिनल चला गया। फिर से फोर्स लगाया, 13 तक लेकर गया, छोड़ दिया, वापस चला गया। फिर से एक्सटर्नल फोर्स लगाया, 14 मिलीमीटर तक ले गया, एक्सटर्नल फोर्स रिमूव कर दिया, वापस चला गया। फिर से खींचा, एक्सटर्नल फोर्स हटाया, अब वापस नहीं गया। ऐसा हो गई हुआ जैसे स्प्रिंग। क्या स्प्रिंग हमेशा वापस जाता है? पूरा खींच दीजिए, नहीं जाता है ना। तो एक लिमिट तो आती है ना।
सर रबर बैंड
हाँ, नहीं, उसकी भी लिमिट आती है, हर मटेरियल की अपनी लिमिट है,
टूट जाएगा
वो थोड़ा सा लिमिट आएगी।
सर, वो टूटेगा उसको होगा लिमिट खत्म।
समझिए पहले, एक लिमिट होती है, उसके पहले वो अपनी elasticity को शो करता है। उस लिमिट के पहले इलास्टिक प्रॉपर्टी को शो करेगा, उस लिमिट के बाद प्लास्टिक प्रॉपर्टी को शो करेगा। प्लास्टिक मतलब परमानेंट डिफॉर्मेशन, और उसके बाद वो टूट जाता है, ब्रेक कर जाता है। तो किसी किसी मटेरियल में इलास्टिक प्रॉपर्टी दूर तक शो करेगा और प्लास्टिक वाला थोड़ी देर शो करेगा, उसके बाद जल्दी टूट जाएगा। किसी किसी में इलास्टिक मटेरियल थोड़ी देर शो करेगा, फिर plasticity भी शो करेगा, फिर क्या करेगा, फिर लास्ट में जाकर के ब्रेक हो जाएगा। अभी मैं स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व से उसे समझाऊंगा अभी मैं आपको। यहाँ मैं समझना था elastic limit. तो elastic limit वो पॉइंट होता है जिसके पहले मटेरियल elasticity शो करता है और जिसके बाद मटेरियल plasticity शो करता है। एकदम क्लियर। उसके पहले वो चला जाएगा वापस, उसके बाद वो वापस नहीं जाएगा। और सिंपल समझना है, मान लीजिए आपका ये घर है, आपके घर में एक छोटा बच्चा है और उस बच्चे का जो है मैंने बाहर ले जाकर छोड़ दिया, वो वापस आ गया। आगे वाले चौराहे पे छोड़ा, वापस आ गया। मैं उसको जगरानी के पास लेके चला गया, छोड़ दिया, वापस नहीं आया। उसकी elastic limit वहीं तक थी, उसके पहले वापस आ सकता था, उसके बाद वो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन हो गया। क्लियर बात समझ में आ गई। अब समझिए यहाँ पर ये elastic limit तक ही प्रॉपर्टी है ये। अब उसके बाद इन्होंने एक और साइंटिस्ट थे यंग्स, यंग पूरा नाम है उनका, उन्होंने इसी को आगे काम किया। उन्होंने कहा कि इसी को बढ़ाया और कहा कि stress is directly proportional to strain, stress is directly proportional to strain, यानी और कब तक, विद इन elastic limit. समझ में आ रहा है आपको, क्लियर है ना? Stress is directly proportional to strain. और यहां पर उन्होंने कहा जब प्रोपोर्शनल हटाया तो stress is equal to constant into strain कहा, कांस्टेंट इनटू strain कहा, ठीक है। और इसी को जब हम कांस्टेंट क्या है, ये stress सिग्मा है, ये वाई है इनटू एप्सिलॉन, यानी y is equal to sigma upon epsilon. क्या हो गया, y कहलाता है Young's modulus of elasticity, sigma is the stress and epsilon is the strain.
सिंपल समझ में आ गया होगा। Y is equal to sigma upon epsilon. Y क्या है, जो कांस्टेंट था, हर मटेरियल का ये अलग अलग होता है कांस्टेंट, ठीक है। यहाँ पर देखो क्या हमारे पास सिग्मा की वैल्यू एफ बाई ए हम जानते हैं। सिग्मा क्या है, stress फोर्स अपॉन एरिया। और क्या हम एप्सिलॉन जानते हैं, डेल्टा एल बाई एल, अभी हमने पढ़ा था, दोनों के वैल्यू यहाँ रख देते हैं। तो यहाँ वाई क्या आ जाएगा, सिग्मा एफ अपॉन एरिया, चलो सिंपल करके लिखते हैं ऐसे करके तुम्हें दिखेगा साफ, upon epsilon delta L by L. क्या ये ऐसे आ जाएगा, ये ऊपर जाएगा तो F L upon A into delta L. Young's epsilon होता है strain, delta L upon L longitudinal strain, जो मैंने यहां लिखा था। क्लियर रिदा? ठीक है। अच्छा, इसका एक, एक और नाम है, Young's modulus of elasticity को कोफिशिएंट ऑफ elasticity भी कहते हैं, है ना। इसको कोफिशिएंट ऑफ elasticity भी कहते हैं, या सिर्फ मॉडुलस ऑफ elasticity भी कहेंगे। हो सकता है यंग्स का नाम ना आए तो ये भी कहते हैं, ठीक है। नोट कीजिए इसको जल्दी से। Stress strain curve for metallic wire. मैंने आपकी, आपको stress strain elasticity plasticity सब कुछ समझा दिया है। अब किसी मेटालिक वायर को हम लोग जब एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं तो किस तरीके से वो बिहेव करता है, तो उसका बिहेवियर को हमने stress और strain के कंपैरिजन में समझा है। वाई एक्सिस पर stress है और एक्स एक्सिस पर strain है। हम यहाँ पर अभी ये ओरिजिनल पोजीशन है, हमने इस पर फोर्स लगाना स्टार्ट किया। जब फोर्स लगाएंगे तो stress उसमें अंदर बढ़ेगा, stress बढ़ रहा है, देखिए इस ग्राफ पे stress बढ़ता है और साथ ही साथ strain भी बढ़ रहा। लेकिन ऐसा होगा कि जब हम फोर्स रिमूव करेंगे तो ओरिजिनल पोजीशन को रिगेन कर लेगा। तो ये कब तक होगा, वो यहाँ तक होगा, यहाँ तक, अपर यील्ड पॉइंट तक, यहाँ तक वो elasticity को शो करेगा। यहाँ तक क्या करेगा, वो elasticity को शो करेगा। लेकिन उसके जस्ट पहले क्या होता है, एक प्रोपोर्शनल का साइन होता है, प्रोपोर्शनल लिमिट। प्रोपोर्शनल लिमिट वही hook's law वाला, यंग्स मॉडुलस का, stress is directly proportional to strain. तो इसका मतलब इस रीजन तक stress is directly proportional to strain होगा, और इसी को कहते हैं, यहां पर वो शो करता है इलास्टिक बिहेवियर को।
अब इसके बाद एक आता है अपर यील्ड पॉइंट, दूसरा होता है लोअर यील्ड पॉइंट। ये दोनों पॉइंट हो सकता है आपकी बुक में ना बने हो, क्योंकि मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हूँ, इसलिए मैं इसको और एलोबरेट करके आपसे सिखा रहा हूँ। बुक में कभी-कभी सिर्फ एक यील्डिंग पॉइंट बना होता है, लोअर वाला नहीं बनाते, है ना। अगर वो भी बना हो तो गलत नहीं है, वो, वो भी सही है, बोर्ड के आपके इलेवेंथ के लेवल का सही है। तो यील्डिंग मतलब होता है मैक्सिमम ऑप्टिमाइज पॉइंट तक पहुंचना, यील्डिंग मतलब ये हो गया। तो ये क्या होता है, इलास्टिक बिहेवियर क्या होता है, ये मैक्सिमम लिमिट है उसकी, इसके ऊपर इलास्टिक बिहेवियर नहीं शो करता। और फिर क्या होता है, फिर से उसकी elasticity थोड़ा गिरती है, ये लोअर भी गिरेगी, लेकिन उसके बाद फिर क्या होगा, अब प्लास्टिक रीजन स्टार्ट हो गया। प्लास्टिक रीजन का मतलब परमानेंट डिफॉर्मेशन। क्या है ये प्लास्टिक बिहेवियर का मतलब, इसे कहेंगे हम परमानेंट डिफॉर्मेशन। अब यहां पर क्या करेगा ये मटेरियल, परमानेंट डिफॉर्मेशन शो करेगा। अब समझिए एक बार, जब परमानेंट डिफॉर्मेशन होता है ना तो वो ज़्यादा अपोज नहीं करता मटेरियल। अब अपोज नहीं करने का मतलब क्या हुआ, उसके अंदर stress ज़्यादा डेवलप नहीं होता, आप खींचते जाएंगे बढ़ता जाएगा। जैसे स्प्रिंग, स्प्रिंग को थोड़ा सा खींचिए छोड़िए वापस चला जाएगा, थोड़ा और खींचिए छोड़िए वापस चला जाएगा। एक elastic limit के बाद जब आपने उसे ज़्यादा खींच दिया तो परमानेंट हो गया। देखा ना कभी कभी स्प्रिंग बढ़ जाता है। फिर उसके बाद अब जब आप खींचेंगे ना तो ज़्यादा डिफॉर्म वो अपोज नहीं करेगा, वो बढ़ता जाएगा। और बढ़ते बढ़ते क्या होगा, एक टाइम आएगा कि वो क्या करेगा, फ्रैक्चर हो जाएगा। तो वो पॉइंट कहलाता है फ्रैक्चर का पॉइंट यहाँ पर। क्लियर, समझ में आ गया होगा। तो इसके मेन दो रीजन है, एक इलास्टिक बिहेवियर को शो करना, दूसरा है प्लास्टिक बिहेवियर को शो करना। Hook's law कहाँ तक फॉलो करेगा, यहाँ तक फॉलो करेगा। यंग्स मॉडुलस का फॉर्मूला कहाँ तक लगाएंगे, यहाँ तक लगाएंगे। Stress is directly proportional to strain, इसीलिए ये लाइन एकदम स्ट्रेट है, प्रोपोर्शनल का साइन होता है। क्लियर, समझ में आ गया? चलिए जल्दी से नोट कर लीजिए, उसके बाद इस पर अब न्यूमेरिकल लगाते हैं। देखिए एक न्यूमेरिकल सामने है, क्या कहता है, the length of a suspended wire increases by ten power minus four of its original length. जैसे सस्पेंडेड वायर का मतलब यहाँ से एक वायर हमने सस्पेंड कर दिया, इसका लेंथ मान लीजिए ओरिजिनल है एल, इसको आपने बढ़ा दिया, यहाँ तक कर दिया, तो ये चेंज कितना है, वो है डेल्टा एल। कह रहा है the length of the suspended wire increases, increases, ये नहीं कह रहा कि नया लेंथ, वो कह रहा है चेंज कितना हुआ, इंक्रीजेज, यानी वो कह रहा है डेल्टा एल के बारे में, by ten ten power minus four of its original length, by ten power four of its original length.
ये होता है ना कि वैसे आ, बच्चे को ये खिलाइए तो इसकी हाइट डबल हो जाएगी, तो पहले अगर उसकी हाइट एल थी तो बाद में कितनी हो गई, टू एल हो गई, डबल का मतलब टू एल हो गई। वैसे यहाँ पर है तो डेल्टा एल अपॉन एल कितना है भाई, टेन टू पावर माइनस फोर, यही तो एप्सिलॉन है, strain है। आगे क्या कह रहा है, when stress of, stress given है सिग्मा टेन पावर सेवन, ये गिवन है। आपको क्या फाइंड करना है, Young's modulus, sigma upon epsilon, sigma है टेन के पावर सेवन, एप्सिलॉन है टेन के पावर माइनस फोर, ऊपर जाएगा प्लस हो जाएगा तो वाई आ जाएगा टेन के पावर इलेवन। अब देखो यहाँ सिर्फ इसका यूनिट है, इसका यूनिट है ही नहीं, नीचे वाला के strain का कोई यूनिट नहीं होता, strain यूनिटलेस होता है। तो इसका यूनिट क्या होता है, force upon area, newton per metre square, इसका भी यूनिट होगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अक्सर लोग कहते हैं कि कांस्टेंट की कोई यूनिट नहीं होती है, लेकिन गलत है ये। यहाँ पर देखिए कांस्टेंट की यूनिट होती है, कहीं कहीं कांस्टेंट की यूनिट होती है, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए, अगला न्यूमेरिकल करते हैं।
जैसे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट
चलो सेकंड न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। इसमें कह रहा है a structural steel rod has a radius of 10 millimetre and a length of 1 metre. देखो स्टील रॉड का मतलब ये समझो स्टील रॉड है, और इसका जो एरिया होता है ना वो क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है। क्रॉस सेक्शनल का मतलब ये होता है आप जिधर से फोर्स लगा रहे हैं उसके परपेंडिकुलर वाला एरिया, यही फोर्स तो लगाएंगे आप, खींचेंगे इसको, तो इसका क्रॉस सेक्शन का एरिया ये कहलाएगा। और ये क्या है, सर्कुलर है। सर्कुलर का क्या होगा, रेडियस, तो एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। तो अगर मैं ये कहूँ कि मान लीजिए ये रहा एक स्टील रॉड और इसका लेंथ है एल, आपने यहाँ पर फोर्स लगाया एफ और इसको इस तरीके से इंक्रीज कर दिया, तो ये कितना इंक्रीज कर दिया आपने, डेल्टा एल इंक्रीज कर दिया। क्लियर। यही वो कह रहा है कि रेडियस ऑफ 10 मिलीमीटर, ये जो, ये जो रेडियस है ना, ये आर यहाँ पर गिवन है, R is equal to 10 millimetre, यानी कि ये हो जाएगा 0.01 मीटर, और लेंथ एल वो दिया है 1 मीटर। ए 100 किलो न्यूटन फोर्स, ये जो फोर्स है उसकी वैल्यू गिवन है 100 किलो न्यूटन, 100 इंटू टेन के पावर 3 यानी टेन के power 5 newton, simple. Stretches it along its length, खींचा जा रहा है। कैलकुलेट द stress, stress का मतलब sigma is equal to F by A, force upon area. Force given है आपको टेन का पावर फाइव, एरिया होगा पाई आर स्क्वायर। चलो अब वैल्यू रख देते हैं, टेन का power five three point one four into R square, R की वैल्यू है पॉइंट जीरो वन का स्क्वायर। सॉल्व करेंगे आंसर मिल जाएगा एकदम, यही आंसर मिलेगा। सिग्मा इज इक्वल टू क्या आएगा, three point one eight into ten के power eight newton per metre square. ये यहाँ से आंसर आ जाएगा आराम से एकदम इजी। सेकंड पार्ट देखिए, ये फर्स्ट पार्ट था। बी क्या कह रहा है, एलोंगेशन। एलोंगेशन का मतलब आपको डेल्टा एल फाइंड करना है। देखो फॉर्मूला हमने लिखा था ना, y is equal to F L upon A into delta L. ये फॉर्मूला कैसे आया था, stress upon strain is equal to Young's modulus, y is equal to stress upon strain. Stress क्या होता है, F by A, strain delta L by L, उसको सॉल्व करते हैं फॉर्मूला आता है। क्या फाइंड करना है, डेल्टा एल, क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको उधर लेके जाओ तो यहाँ से डेल्टा एल हो जाएगा F by A into L upon Y. क्या हमें एफ बाई ए की वैल्यू पता है? हाँ पता है, यही तो है सिग्मा। तो सीधे सीधे एफ और ए अलग अलग मत पुट करो, पूरी वैल्यू पुट कर दो। तो यहाँ पर क्या पुट करोगे, three point one eight into ten power eight, और एल ये तो वन गिवन था, और अपॉन में वाई, देखिए ये रहा वाई की value, Young's modulus of elasticity two into ten के पावर इलेवन, ये है डेल्टा एल की वैल्यू। सॉल्व करेंगे यही आएगा आंसर, one point five nine into ten के पावर माइनस थ्री मीटर आएगा। दूसरा आंसर यहाँ से आ जाएगा। तीसरा आंसर तो और आसान पूछ रहा है, कह रहा है strain ऑन द रॉड, यानी strain का मतलब epsilon is equal to delta L by L,
L one है लेफ्ट साइड है।
है ना। तो डेल्टा एल तो यही है ही, one point five nine into ten के पावर माइनस थ्री, और एल की वैल्यू वन है, तो वही आ गया answer one point five nine into ten power minus three. Clear Rida, समझ में आया?